नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों अपन बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा उपयोग में आने वाली एंटीबायोटिक दवा के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों जेंटामाइसिन। जेंटामाइसिन बहुत ही ज़्यादा उपयोग में आती है अपनी प्रैक्टिस में। इसमें इंजेक्शन भी अपन काम में लेते हैं, उसके अलावा जेंटामाइसिन सल्फेट के जो ऑइंटमेंट्स आते हैं वो भी अपन यूज़ में लेते हैं। उसके अलावा इसकी ईयर ड्रॉप और आई ड्रॉप भी बहुत आयत से अपन उपयोग में लेते हैं। अब इंजेक्शन जेंटामाइसिन जो होता है, जो एंटीबायोटिक है जेंटामाइसिन, इसका उपयोग अपने को कहाँ कहाँ पर करना चाहिए, कितनी मात्रा में इसको लगाना चाहिए और कौन-कौन सी स्थितियों में इसका उपयोग अपने को नहीं करना चाहिए और क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स इसके उपयोग से अपने को देखने को मिल सकते हैं, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में अपन करने वाले हैं। उससे पहले अपने वीडियो को तो लाइक कर ही दीजिए आप और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इसी प्रकार के उपयोगी एवं ज्ञानवर्धक कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहूं। तो देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं इंजेक्शन जेंटामाइसिन की।
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
सबसे पहले बात करें तो देखिए दोस्तों, जो जेंटामाइसिन होता है एक एमाइनोग्लाइकोसाइड्स ग्रुप की एंटीबायोटिक होती है, जो कि एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम की एंटीबायोटिक है। यानी जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है वो ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों पे इफेक्ट करती है, जबकि एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम की जो एंटीबायोटिक होती है वो gram positive gram negative and Pseudomonas तीनों प्रकार के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके खिलाफ बहुत ही अच्छा काम करती है। अब बात करें दोस्तों कि जेंटामाइसिन जो होती है उसका जो इंजेक्शन होता है उसकी जो प्रिपरेशन आती है उसमें 40 एम जी पर एम एल जेंटामाइसिन दवा उपलब्ध होती है उसमें। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसका उपयोग अपन कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो जैसा कि अपन ने देखा ये एक एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, यानी किसी भी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के खिलाफ इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट अपने को देखने को मिलेगा। परंतु कान, नाक एवं आंख से संबंधित जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वहाँ पे इसका उपयोग ज़्यादा अच्छा रहता है, वहाँ पे इसका उपयोग करने से हमें बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है। ठीक है, नाक का इन्फेक्शन हो, कान का इन्फेक्शन हो या आंख में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, जैसे कोई चोट लगी थी या उसकी वजह से बैक्टीरिया का इन्फेक्शन वहाँ पे हो गया है, तो ऐसी स्थितियों में इसका उपयोग बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। उसके अलावा बात करें दोस्तों तो मेट्राइटिस की स्थिति में भी इसका उपयोग अपन कर सकते हैं। बच्चेदानी में मवाद भर गई है, पायोमेट्रा की स्थिति हो गई है, वहाँ इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग अपन कर सकते हैं। उसके अलावा मैस्टाइटिस की जो शुरुआती स्थिति होती है, यानी एक्यूट केस ऑफ मैस्टाइटिस में अपन इसका उपयोग कर सकते हैं, वहाँ भी अच्छा रिजल्ट अपने को मिलेगा। उसके अलावा न्यूमोनिया की कंडीशन है, वहाँ भी इसका उपयोग अपन कर सकते हैं। उसके अलावा यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की स्थिति में भी अपन इसका उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, यानी किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो वहाँ पे इसका उपयोग कर सकते हैं। जैसे वुंड इन्फेक्शन की स्थिति में भी ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, घाव हो गया है वहाँ पे किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया तो वहाँ इसका इंजेक्शन भी अपन उपयोग कर सकते हैं। उसके अलावा इसका जो ऑइंटमेंट आता है जेंटामाइसिन सल्फेट का, वो भी अपन यहाँ पे उपयोग में ले सकते हैं। आँख में और कान में इसकी जो ड्रॉप्स आती है उनका उपयोग भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट अपने को देता है। तो ये हुआ दोस्तों इसका उपयोग अपन कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी डोज रेट की। इसकी डोज रेट की बात करें दोस्तों तो जो चालीस एम जी पर एम एल का इंजेक्शन होता है उसका उपयोग बड़े जानवरों के लिए अपन बीस एम एल तक इंट्रामस्कुलर या इंट्रावीनस कर सकते हैं, जबकि जो छोटे एनिमल्स हैं या काफ हैं उनके लिए अपन बॉडी वेट के अकॉर्डिंग पाँच से सात एम एल इंट्रामस्कुलर और इंट्रावीनस इंजेक्शन लगा सकते हैं। अब बात करें दोस्तों डॉग और कैट की, तो जो जेंटामाइसिन होता है उसका उपयोग स्मॉल जो पेट होते हैं, डॉग और कैट होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा अपन करते हैं। तो डॉग की स्थिति में बात करें दोस्तों तो टेन किलोग्राम बॉडी वेट पर अपन 1.2 एम एल ये इंजेक्शन लगा सकते हैं, जबकि कैट की बात करें तो 10 किलोग्राम पर आधा एम एल इंजेक्शन जेंटामाइसिन का अपन लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये सभी स्पीसीज पे अपन ने इसकी बात की कि कौन से जानवर में इसका इतनी मात्रा अपन काम में ले सकते हैं, ये अपन ने देखा। अब बात करते हैं इसका उपयोग कौन कौन सी स्थितियों में अपने को नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का कि इसका उपयोग अपने को कहाँ कहाँ पे नहीं करना चाहिए। तो पहली स्थिति देखिए दोस्तों, अगर जानवर को बहुत तेज़ बुखार है, हाई टेम्परेचर की स्थिति बनी हुई है या हीट स्ट्रोक की कंडीशन है, ठीक है, जिसमें जानवर का बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा राइज हो जाता है, वहाँ पे इसका उपयोग अपने को कभी भी नहीं करना चाहिए। दूसरी स्थिति आएगी डिहाइड्रेशन के केस में। डिहाइड्रेशन की अगर स्थिति है तो वहाँ भी अपने को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। तीसरी स्थिति होती है दोस्तों, अगर किडनी से रिलेटेड कोई भी इशू है जानवर में, किडनी इंसफिशियंसी की प्रॉब्लम है, तो इस इंजेक्शन का उपयोग वहां अपने को नहीं करना चाहिए। चौथी स्थिति की बात करें दोस्तों तो अगर जानवर में किसी भी प्रकार का नर्वाइन डिसऑर्डर है, यानी न्यूरॉन से रिलेटेड न्यूरोलॉजिकल कोई प्रॉब्लम है, तो उस स्थिति में जानवर में इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग नहीं करना चाहिए। जैसे मान लीजिए जानवर खड़ा होने में प्रॉब्लम है, ठीक है, पैरालिसिस टाइप की कोई प्रॉब्लम उसमें हो रही है, ठीक है, या कोई नर्व ब्लॉक हो गई है, उस स्थिति में इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग अपने को अवॉइड करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि जो जेंटामाइसिन होता है उसकी वजह से जो जानवर की मसल कॉन्ट्रैक्शन है उसमें थोड़ा इम्बैलेंस हो जाता है, कि जो बॉडी का बैलेंस होता है वो इम्बैलेंस होता है या इरेगुलर हो जाता है, जिसकी वजह से इसका उपयोग अपने को ऐसी स्थितियों में अवॉइड करना चाहिए। अगली कंडीशन की बात करें दोस्तों तो अगर जानवर में किसी भी प्रकार की कोई भी एलर्जिक कंडीशन है, ठीक है, वो एलर्जी चाहे किसी भी वजह से हुई हो, वहाँ पे भी इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग अपने को अवॉइड करते हुए चलना चाहिए। इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग एलर्जी की स्थिति में कभी भी नहीं करना चाहिए। अब बात करें प्रेगनेंसी की कंडीशन में, तो प्रेगनेंसी की स्थिति में भी इंजेक्शन जेंटामाइसिन का उपयोग अपने को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये नेगेटिव इम्पैक्ट कई बार जनरेट कर देती है, जिसकी वजह से जानवर में अपने को अबॉर्शन देखने को मिल सकता है या किसी प्रकार की और दिक्कतें भी अपने को देखने को मिल सकती है। तो प्रेगनेंसी की स्थिति में भी जो जेंटामाइसिन है उसका उपयोग अपने को अवॉइड करना चाहिए।
अब बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। तो साइड इफ़ेक्ट्स में देखिए दोस्तों, जो डॉग और कैट्स है उनमें इसका उपयोग अपन ज़्यादा करते हैं तो वहाँ पे अपने को जैसे side effect as a side effect अपने को डायरिया भी देखने को मिल सकता है, वोमिटिंग भी देखने को मिल सकती है, या जानवर के मुंह पर स्वेलिंग भी अपने को देखने को मिल, उसकी बॉडी पर अपने को स्वेलिंग भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। पेन की कंडीशन या इन्फ्लामेशन की कंडीशन भी देखने को मिलती है, जहाँ पर इंजेक्शन लगाया गया है वहाँ पर इन्फ्लामेटरी रेस्पॉन्स अपने को देखने को मिल सकता है। उसके अलावा बात करें दोस्तों तो इसके ओवर डोज से या ज़्यादा उपयोग करने से किडनी फेल्यूर की कंडीशन भी देखने को मिलेगी, या ये ओटोटॉक्सिक भी होती है जिसकी वजह से जानवर को सुनाई देना बंद हो जाता है, या उसका जो मस्कुलर बैलेंस है वो भी कई बार इरेगुलर हो जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है। तो इन चीज़ों पर अपने को विशेष ध्यान रखना है, इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उन पर ध्यान रखते हुए इस दवा का उपयोग अपने को करना है। तो आज की वीडियो में दोस्तों अपन ने जेंटामाइसिन से जुड़ी छोटी-छोटी सभी बातों पर गौर करने का प्रयास किया है। उसके अलावा और किस बीमारी पर और किस दवा पर आप जानकारी चाहते हैं वो अपने कमेंट सेक्शन में बताइए। आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इसी प्रकार के कंटेंट बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे और आप लोगों के पास इसी प्रकार की जानकारी पहुँचती रहे। धन्यवाद।